हेलो स्टूडेंट्स, हम अपने चैनल Daynight Classes पे आपका स्वागत करते हैं। 101 क्वेश्चन हम देखेंगे इंपॉर्टेंट PET 2023 के लिए। अच्छे प्रश्न हैं, चलिए इनको स्टडी करेंगे, आप नोट कर, कर लीजिएगा। ठीक, पहला प्रश्न क्या है? किस साम्राज्य, प्राचीन साम्राज्य में महिलाएँ कुश्ती में भाग लेती थीं? कुश्ती में किसमें? विजयनगर साम्राज्य में महिलाएँ कुश्ती में भाग लेती थीं। बी नंबर ऑप्शन होगा। किस शासक की मृत्यु उसके पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हुई थी? तो वो शासक था हुमायूं, डी नंबर ऑप्शन। हुमायूं की दुर्घटना में आकस्मिक मृत्यु के उपरांत उसके बेटे अकबर को कहाँ मुगल सिंहासन पर बैठाया गया? तो बैठाया, बैठाया गया था कालानौर में, कलानौर, ए नंबर ऑप्शन। किन सम्राटों के शासनकाल में भारत का पहला मुद्रा रुपया मुद्रित हुआ? पहला मुद्रा रुपया मुद्रित हुआ था ये आपके बिहार के शासक शेरशाह सूरी के समय में, सी नंबर ऑप्शन। कितने इनमें से कितने भूमि मापांकन की व्यवस्था प्रारंभ की? भूमि की पैमाइश किसने शुरू की? ये शुरू की थी शेरशाह सूरी ने। G G G D T Grand Trunk Road का निर्माण भी कराया था और भूमि मापांकन की व्यवस्था भी की थी शेरशाह सूरी ने। जलालुद्दीन मोहम्मद किस नाम से प्रसिद्ध है? जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। पानीपत की द्वितीय युद्ध किसके बीच में हुआ था? पानीपत का ये हुआ था अकबर और हेमू के बीच में 1556 में। नेक्स्ट है, अकबर के नवरत्नों के बारे में कौन सा मेल सही नहीं खाता है? अकबर के नवरत्न के विषय में चार विकल्प हैं, कौन सा सही नहीं है? राजा मानसिंह अकबर के वित्त मंत्री थे, ये गलत है। बाकी क्या सही है? अबुल फजल का विभाग देखिए कौन सा है, वजीर थे, अकबरनामा लिखी, ये सही है। अब्दुल रहीम खान खाना कवि थे, अक-, अकबर के भरोसेमंद देखभाल करने वाले बैरम खां के पुत्र थे अब्दुल रहीम खान खाना। मुल्ला दो प्याजा वह मुगल सम्राट के मुख्य सलाहकारों में एक थे। मानसिंह अकबर के वित्त मंत्री नहीं थे। अगला है, अकबर ने अपने दरबारी संगीतज्ञ के रूप में किसे नियुक्त किया था? तो वो था आपका बी नंबर मियाँ तानसेन। बुलंद दरवाजा किसके द्वारा बनवाया गया? अकबर द्वारा बनवाया गया। कौन सा मुगल सम्राट अनपढ़ था? अनपढ़ सी नंबर अकबर अनपढ़ था। किसने अकबर की धार्मिक नीति की आलोचना की? वो की थी बदायूं ने। बदायूनी ने अकबर की धार्मिक नीति की आलोचना की थी।
हल्दी घाटी का युद्ध देखिए पंद्रह सौ छिहत्तर में लड़ा गया था, सॉरी पंद्रह सौ छप्पन हमने लिख दिया था, थोड़ा सा गलती बाई मिस्टेक हो गई थी, पंद्रह सौ छिहत्तर में लड़ा गया था, ठीक है, पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में, अभी बताया ना, मराठा प्रताप और अकबर के भी हमने बता दिया था छप्पन, सॉरी पंद्रह सौ छिहत्तर में लड़ा गया था अकबर, महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में पानी हल्दी घाटी का युद्ध। पानीपत के तीनों युद्ध की डेट याद कर लीजिएगा सही, ठीक, आते हैं पानीपत के जो जितने प्रमुख युद्ध हुए हैं उनको देख लीजिएगा, ठीक। भारत में जहांगीर का शासनकाल क्या था? जहांगीर का था 605 से छह सौ, सोलह सौ सत्ताईस तक। डेट होती हैं, कंफ्यूज हो जाती हैं तो प्रैक्टिस करते रहिए। थॉमस रो मुगल सम्राट जहांगीर के किस किले में मिला था? वो मिला था थॉमस रो अजमेर के किले में मिला था, मुगल सम्राट जहांगीर से अजमेर के किले में। इसमें है कौन सा मुगल बादशाह शराब को छूता तक नहीं था? कौन था वो? औरंगजेब। कवि भी था, शायर भी थे औरंगजेब। किसके शासनकाल में मुगलों मराठों के बीच द्वंद्व प्रारंभ हुआ? औरंगजेब के समय में मुगलों और अर-, अ, मराठों के बीच में संघर्ष प्रारंभ हुआ। औरंगजेब किसका पुत्र था? शाहजहां का पुत्र था। प्रसिद्ध चित्रकार मीर सैयद अली चित्रकारी हेतु किस मुगल शासक के लिए के सहयोगी थे? ये थे हुमायूं। हुमायूं पेंटिंग का शौक था हुमायूं। विश्व प्रसिद्ध मोर सिंहासन का निर्माण और उसकी लाल किले में स्थापना किस मुगल शासक ने की थी? ये की थी शाहजहां ने। दिल्ली में कुतुब मीनार दुनिया का सबसे ऊंचा ईंट का बना हुआ मीनार है। इनमें से कौन से राजा ने इसके निर्माण में योगदान नहीं दिया? तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी ने कोई योगदान नहीं दिया। उसके बाद फिरोज शाह तुगलक, कुतुबुद्दीन और इल्तुतमिश, इन तीनों का उसमें मंजिलें निर्माण करने में योगदान था। कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? कुतुब मीनार स्थित है दिल्ली में। पंचमहल किससे संबंधित है? पंचमहल है फतेहपुर सीकरी में। दिल्ली स्थित प्रसिद्ध हुमायूं के मकबरे के वास्तुकार पूछे गए हैं। कौन थे वास्तुकार हुमायूं के मकबरे के? ये है मीरात मिर्जा घीतात घियात, ठीक। आईने अकबरी किसने लिखा? आईने अकबरी अबुल फजल, सी नंबर ऑप्शन। तारीख फिरोज शाही के लेखक, तारीख फिरोज शाही इसको लिखा था जियाउद्दीन बरनी ने। जियाउद्दीन बरनी ने तारीख फिरोज शाही लिखा था। कौन सा सुमिलित नहीं है? सी नंबर। हुमायूं नामा हुमायूं ने नहीं, उनकी बहन गुलबदन बेगम ने लिखा था, ठीक, ये आपका गलत है। बाबरनामा बाबर ने लिखा। शाहजहां शाहजहांनामा मोहम्मद ताहिर और तुजुके जहांगीर जहांगीरी ने लिखा था।
कौन सा स्थान है जहाँ अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की मृत्यु हुई? वो हुई थी रंगून में। किस मुगल बादशाह ने इलाहाबाद को अपनी राजधानी बनाया था? शाह आलम ने इलाहाबाद को अपनी राजधानी बनाया था। अवध का प्रथम नवाब कौन था? अवध का प्रथम नवाब था सादत खां, बी नंबर ऑप्शन। पहला कठपुतली मुगल सम्राट कौन था? वो था जहांदार शाह, कठपुतली सम्राट। मुगल काल में पुलिस बल के बल के मुखिया को क्या कहते थे? वो कहते थे कोतवाल। कोतवाल, ठीक, जो अभी भी चला आ रहा है, तब कोतवाल एक पद है पुलिस विभाग में अभी भी। देखिए युद्धों को सही में सुमेलित करना है तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही है आपका। पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था 1526 में, और बी का है आपका तीसरा प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में, हल्दी घाट का युद्ध बताया भी हमने आपको पंद्रह सौ छिहत्तर में, ठीक, हल्दी घाटी पंद्रह सौ छिहत्तर। पानीपत का द्वितीय युद्ध पंद्रह सौ छप्पन, तालीकोटा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ पैंसठ में। ये प्रमुख युद्ध हैं इतिहास के, तो इस प्रमुख युद्ध की डेट तो याद कर करनी पड़ेगी आपको। बाकी कई की आपको आपकी याद याद भी होंगी बहुत सी डेट्स आपको। कौन सा विकल्प सही ढंग से मेल नहीं खाता है? कौन सा मेल नहीं खाता है? देखिए आपका बी है। गुरु नानक देव जी का जन्म 1506 में नहीं हुआ था। 1333 में इब्न बतूता बतूता भारत आए थे। इब्न बतूता 1333 में भारत आए थे और 1290 में मार्को पोलो ने भारत का दौरा किया था। ठीक, ये सब इंपॉर्टेंट डेट हैं। चौदह सौ अट्ठानबे में भारत वास्को दा गामा कालीकट मतलब भारत में आए थे। डी ऑप्शन है आपका सही है, बी को छोड़ के तीनों सही हैं। भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में लाने का श्रेय इनमें से किसको जाता है? देखिए रामानंद को। भक्ति आंदोलन की शुरुआत किसने की? रामानंद ने। किस सिख गुरु ने आदि ग्रंथ संकलित किया था? आदि ग्रंथ किसने संकलित किया था? गुरु अर्जुन देव ने। दसवां व आखिरी गुरु कौन कहा जाता है? इसको कहते हैं गुरु तेग बहादुर सिंह। अभी आपको बताया था याला हमने, वास्को डी गामा किस वर्ष कालीकट उतरा था? ये कल उतरा था, अभी आपको बताया था चौदह सौ अट्ठानवे में भारत कालीकट आया था। इंपॉर्टेंट डेट है ये। प्लासी का युद्ध देखिए बार बार क्वेश्चन आ रहा है, इंपॉर्टेंट है ना, सत्रह सौ सत्तावन, इसीलिए लिए हैं हमने ये प्रश्न, हमने जान के इसलिए बनाए हैं आपके लिए कि यही सब आते रहते हैं इस तरह से, ठीक है। पेट में पूरी गुंजाइश आने की। प्लासी का युद्ध कब? सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था।
प्लासी की लड़ाई अंग्रेजों और किसके बीच में हुई थी? सिराजुद्दौला के। अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के बीच में प्लासी के युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। इनमें से किस लड़ाई में अंग्रेजों ने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को हराया था? सिराजुद्दौला को हरा दिया था किसने? अंग्रेजों ने सत्रह सौ सत्तावन प्लासी के युद्ध में। कई बार क्वेश्चन लिया है हमने, आप इंपॉर्टेंट लगा हमको इसलिए। बक्सर के युद्ध में के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी मुगल सम्राट को प्रतिवर्ष कितने रुपए का भुगतान करने के लिए सहमत हुई थी? तो वो थी देखिए छब्बीस लाख, बी ऑप्शन। बक्सर के युद्ध के बाद कहाँ के नवाब ने इलाहाबाद और कड़ा को मुगल सम्राट को सौंप दिया जो ब्रिटिश सैनिकों के संरक्षण के अंतर्गत आता था? तो ये आपका अवध, अवध। ब्रिटिश शासन को भारत से जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए में से किसने फ्रांसीसियों की मदद मांगी थी? टीपू सुल्तान ने फ्रांसीसियों से मदद मांगी थी कि अंग्रेजों से लोहा लेने के लिए, ठीक, बी ऑप्शन। टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? तो टीपू सुल्तान फेमस है, मैसूर का शासक था। सिविल सेवा किसके समय में प्रारंभ की गई? देखिए ये लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में सिविल सेवाएं, ठीक है, ये अंग्रेजों के समय में होती से होती चली आ रही सिविल सेवा I S P C S के एग्जाम से। उसका पैटर्न अलग था पहले, लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय से शुरू शुरू हुई थी, ये शुरुआत वहीं से हुई। ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलयन कब हुआ? ब्रिटिश साम्राज्य में अवध मिल गया अठारह सौ छप्पन को। जनवरी अठारह सौ अट्ठावन में लॉर्ड केनिंग तक चले गए और दिल्ली डिवीजन को छोड़कर उत्तरी पश्चिमी प्रांत का गठन किया। कहाँ चले गए थे वो? इलाहाबाद चले गए थे, बी नंबर ऑप्शन। विद्यार्थियों वीडियो पॉज करके क्वेश्चन नोट भी कर सकते हैं आप। भारत में किस गवर्नर जनरल को स्थानीय स्वशासन का पिता कहा गया था? तो यह आपका लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन को जो नगर पालिका नगर निगम के चुनाव होते हैं, ये स्थानीय स्वशासन है, इसका पिता लॉर्ड रिपन कहते हैं। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन, जिसे अठारह सौ छप्पन भी कहा जाता है, छब्बीस जुलाई अठारह सौ छप्पन को लागू हुआ, जिसे लॉर्ड द्वारा पारित किया गया था। किसके? लॉर्ड केनिन द्वारा हिंदू विधवा पुनर्विवाह ये अधिनियम पारित हुआ था। ऑप्शन नंबर सी होगा केनिन।
बंगाल का विभाजन 1605 में हुआ, ठीक है। ब्रिटिश वायसराय कौन था उस समय? उस समय 1905, सॉरी 1905 में हुआ, 1905 लिखा है, ये लॉर्ड कर्जन के समय में हुआ था। बंगाल को दो भागों में बांट दिया गया था, बहुत आक्रोश हुआ था उस समय हिंदू और मुसलमान के आधार पर, ठीक है। किसने बंगाल में स्थायी उपनिवेश की शुरुआत की थी? यह है लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। बंगाल में स्थायी उपनिवेश की शुरुआत करने वाले कौन थे? Lord Cornwallis. चक्रवर्ती राजगोपालाचारी से पूर्व भारत का गवर्नर जनरल कौन था? वो था आपका Lord Mountbatten, A number option. तो स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय और अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? आपके थे चक्रवर्ती राजगोपाल, सी राजगोपालाचारी जिनको कहते हैं, ठीक, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, जो स्वतंत्र भारत के पहले भी थे और अंतिम भी थे, और भारत के अंतिम थे आपके लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत की बात आए तो आप सी राजगोपालाचारी लगाएंगे। अठारह सौ छप्पन के संयुक्त सिपाही विद्रोह में सिपाहियों को किस कंपनी द्वारा बनाए गए कारतूसों पर आपत्ति थी? किस पर आपत्ति थी? इनफील्ड, जिसमें गाय और सुअर, सुअर की चर्बी लगी होती थी, उस राइफल का, उस कानून कारतूसों का प्रयोग करने पर आपत्ति थी। सिपाही विद्रोह कब हुआ? ये हुआ अठारह सौ सत्तावन। निम्नलिखित में किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सिपाही विद्रोह नहीं कहा? देखिए, कार्ल मार्क्स ने सिपाही विद्रोह की संज्ञा नहीं दी, सिपाही विद्रोह को के नाम को इनकार कर दिया। अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने वाली प्रसिद्ध महिला स्वतंत्रता सेनानी कौन थी? वो थी बेगम हजरत महल, लखनऊ से नेतृत्व किया था जिन्होंने। स्वतंत्रता संग्राम में अठारह सौ सत्तावन के किस नेता ने, किस योद्धा ने कहाँ से संघर्ष किया, ठीक है, प्रतिनिधित्व किया, देख लीजिएगा, आ सकता है। बिहार से कुंवर सिंह ने किया था नेतृत्व, ठीक, कानपुर से नाना साहब, इस तरह से दे सकते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रसिद्ध नेताओं में से एक तात्या टोपे को अंग्रेजों ने अठारह सौ उनसठ में कहाँ, शिवपुरी में फांसी दे दी थी। दबा दिया था गया था अंग्रेजों द्वारा बुरी तरह से ये विद्रोह। पल्ली आंदोलन संबंधित था, लेकिन बी तमिलनाडु से, पल्ली आंदोलन तमिलनाडु से संबंधित था।
कौन अवध के कृषक आंदोलन का नेता था? अवध के कृषक आंदोलन का नेता कौन था? बाबा रामचंद्र। किस शासक ने भारत में तुगलक वंश की नींव रखी? तुगलक वंश की स्थापना किसने की? गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलक वंश की स्थापना की थी। खिज्र खां किस राजवंश से संबंधित था? खिज्र खां जो है सी, सैयद वंश की स्थापना की थी। ठीक, सैयद वंश की स्थापना खिज्र खां द्वारा की गई थी। विजयनगर राज किन दो नदियों पर स्थित था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये तुंगभद्रा नदी पर स्थित था। विजयनगर साम्राज्य तुंगभद्रा नदी पर स्थित था। तुलु राजवंश की स्थापना किसने की थी? देखिए, तुलु राजवंश की स्थापना की थी वीर नरसिंह ने, डी ऑप्शन। वीर नरसिंह ने तुलु राजवंश की स्थापना की थी। चलिए नेक्स्ट देखेंगे। सैंधव सभ्यता एवं संस्कृत से संबंधित कुछ प्रश्न। हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खोज किसने की थी? ये की थी रखाल दास बनर्जी ने, ऑप्शन नंबर बी। ठीक। सिंधु घाटी सभ्यता के संबंध में इनमें से कौन सा सत्य है? ये बात सत्य है कि सिंधु लोग कपास का उत्पादन करने के में पहले स्थान पर। नेक्स्ट देखेंगे मोहनजोदड़ो शब्द का क्या अर्थ है? तो मोहनजोदड़ो का अर्थ है मृतकों का टीला, mound of the dead. Sindhu सभ्यता में घोड़े की अस्थियों के अवशेष कहाँ मिले हैं? ये मिले हैं सुरकोटदा में, घोड़े की अस्थियों के निशान मिले हैं। वैदिक काल इनमें से कौन सा उपवेद नहीं है? कुछ प्रश्न देखेंगे वैदिक काल के। योग वेद ये आपका उपवेद नहीं है। पंचगव्य में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित नहीं किया जाता? क्या नहीं सम्मिलित किया जाता? तुलसी को सम्मिलित पंचगव्य में, क्योंकि गाय से संबंधित हैं तीनों चीजें। तुलसी को चरणामृत में प्रयोग किया जाता है लेकिन पंचगव्य में नहीं। महाजनी प्रथा का प्रारंभ निम्नलिखित में किस प्राचीन ग्रंथ में है? शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में महाजनी प्रथा का उल्लेख हुआ है। शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण के ब्राह्मण मूल पाठ हैं किसके? यजुर्वेद के। तो शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण यजुर्वेद के ब्राह्मण मूल पाठ हैं। वेदों के गद्य प्रकरण को क्या कहते हैं? ब्राह्मण। वेदों के जो गद्य रूप है उसको कहते हैं ब्राह्मण ग्रंथ। प्राचीनतम वेद कौन सा है? ऋग्वेद है। रामायण में मांडवी किसकी पत्नी थी? भरत की थी।
महाभारत में वर्णित कुरुक्षेत्र की लड़ाई कितने दिनों तक चली लड़ी थी? महाभारत में की लड़ाई चली थी अठारह दिन। कौन सा बौद्ध पवित्र स्थल है निरंजना नदी पर स्थित है? बोध गया। बोध गया में भगवान बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति की थी। निरंजना नदी तट पर स्थित है। बोध गया एक महत्वपूर्ण बौद्ध तीर्थ केंद्र क्यों है? बोध गया में हमने आपको बताया था भगवान बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति की थी। ज्ञान प्राप्त करने के बाद गौतम बुद्ध किस रूप में जाने गए? बुद्ध के रूप में। किस स्मारक से गौतम बुद्ध ने दुनिया के लिए बौद्ध धर्म के अपने दिव्य ज्ञान का प्रचार किया? महाबोधि मंदिर समूह। महाबोधि मंदिर समूह, ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। इसी स्थान से अब दिव्य ज्ञान का प्रचार किया था महाबोधि मंदिर समूह। बुद्ध को परिनिर्वाण निर्माण कहाँ प्राप्त हुआ? देखिए उनको परिनिर्वाण प्राप्त हुआ था कुशीनगर में। प्रथम उपदेश सारनाथ, बोधगया में ज्ञान प्राप्त हुआ, कुशीनगर में परिनिर्वाण। उस स्थान का नाम बताना जब बौद्धों की मान्यता के अनुसार गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के बाद परिनिर्वाण प्राप्त किया। बौद्धों के लिए उत्तर प्रदेश में स्थित सारनाथ क्यों प्रसिद्ध है? बताया आपको, पहला उपदेश दिया। बुद्ध ने पहला उपदेश सारनाथ में दिया। गौतम बुद्ध ने धम्म चक्र पवत्तु सूत्र, धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र जिसे कहते हैं, ठीक है, संस्कृत में लिखा हुआ, का उपदेश दिया, सारनाथ में दिया था। पाली में बौद्ध ग्रंथों को आमतौर पर त्रिपिटक कहते हैं। बौद्ध धर्म के जो ग्रंथ हैं उसको कहते हैं त्रिपिटक। किस भाषा में लिखे गए हैं? पाली भाषा में। थ्री फोल्ड बास्केट उनको कहा जाता है। त्रिपिटकों में कौन सा नहीं है? अभिधम्म पिटक है, सुप पिटक है, विनय पिटक है और उपसाका पिटक ये नहीं है। नागार्जुन कौन थे? नागार्जुन एक बौद्ध दार्शनिक थे, बी नंबर ऑप्शन। भारत में स्थित किस शहर को विश्व का सबसे पुराना शहर माना जाता है? बनारसी। वाराणसी जो है सबसे पुराना शहर है ये। प्रथम तीर्थंकर कौन थे? ऋषभदेव थे। अंतिम कौन थे? महावीर स्वामी थे। महावीर स्वामी कौन से नंबर के थे? चौबीसवें तीर्थंकर थे।
जैन धर्म में त्रिरत्न दिए जाते हैं तो उन्हें निर्माण का मार्ग कहा जाता है। तो त्रिरत्न, त्रिरत्न कौन से हैं? सम्यक विश्वास है, सम्यक ज्ञान है, सम्यक आचरण है। ठीक, डी ऑप्शन है आपका। मनुष्य जीवन का सर्वोत्तम ध्येय है केवल्य। केवल्य का क्या अर्थ होता है? अगर अपने आपने अपनी इच्छाओं पर विजय प्राप्त कर ली तो उसको कहेंगे केवल्य। किसमें? जैन धर्म के अनुसार। विशाख दत्त द्वारा लिखित मुद्रा राक्षस किस भाषा में है? मुद्रा राक्षस लिखा गया है संस्कृत भाषा में। किसके द्वारा? विशाख दत्त द्वारा। सम्राट अशोक का कौन सा शिलालेख कलिंग पर उनके विजय की का उल्लेख करता है? तेरहवें शिलालेख में, सम्राट अशोक के तेरहवें शिलालेख, शिलालेख में अशोक की कलिंग विजय का वर्णन मिलता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अशोक के आक्रमण के दौरान कलिंग की राजधानी कौन सी थी? तोसली थी। कौन सा अशोक के साम्राज्य में नहीं था? देखिए, कश्मीर था, गुर्जर था, कर्नाटक था। कामरूप जिसको कहते हैं असम, असम का पुराना नाम कामरूप है। तो कश्मीर, गुर्जर और कर्नाटक अशोक के साम्राज्य में शामिल था, असम नहीं था। कौन सा शिलालेख में ब्राह्मी लिपि का प्रयोग नहीं किया गया है? शाहबाजगढ़ी में ब्राह्मी लिपि का प्रयोग नहीं हुआ है। अशोक के प्रधान शिलालेखों में सबसे बड़ा शिलालेख कौन सा है? तेरहवां शिलालेख। तेरहवें शिलालेख के बारे में हमने आपको बताया, कलिंग विजय का वर्णन है। दो सौ इकसठ ईसा पूर्व कलिंग विजय अशोक ने किया था। मौर्य काल का सर्वोत्तम प्रतिमान कौन सा था? वो है सांब। अशोक का सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष, एक स्तंभ कैसा है? सारनाथ में। भारत सरकार का राष्ट्रीय चिन्ह भी है जो अशोक का सिंह स्तंभ है, चार शेर एक दूसरे से पीठ से करे हुए लगे हुए हैं, तो वो भारत सरकार का ये राजकीय चिन्ह भी है। कुषाण मूलतः कहाँ के थे? कुषाण मध्य एशिया के निवासी थे। कनिष्क प्रथम के शासनकाल के दौरान कौन सा प्रसिद्ध आयुर्वेद विद्वान रहता था? चरक। चरक संहिता लिखी थी चरक ने। शल्य चिकित्सा के लिए प्रसिद्ध थे, बल्कि शल्य चिकित्सा की शुरुआत करने वाले चरक ही थे। एक कथन दिया है, आपको बताना है। पुष्यमित्र ने इस वंश की स्थापना की। कौन था? शुंग राजवंश था। शुंग राजवंश की स्थापना पुष्यमित्र शुंग ने की थी। इस इनके प्रभुत्व दक्षिण से नर्मदा नदी तक फैले हुए थे। पाटलिपुत्र, अयोध्या और विदिशा के शहर शामिल थे। ठीक। प्राचीन भारत के महान व्याकरणविद पतंजलि, पतंजलि किसमें? पुष्यमित्र शुंग के शासनकाल में थे पतंजलि। C number option.
वराहमिहिर किसके समय में थे? वराहमिहिर चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में थे। ए नंबर वराहमिहिर। नवरत्नों में से कालिदास थे और विक्रमादित्य थे। अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास जी की रचना है, महाकवि कालिदास। चंद्रगुप्त मौर्य के इस प्रसिद्ध राजनीतिक सलाहकार को निम्नलिखित में से सभी नामों से जाना जाता है। तो चाणक्य, विष्णुगुप्त, कौटिल्य, ये चंद्रगुप्त मौर्य के सेनापति थे और उनके गुरु थे, उनको बनाने वाले थे। कन्नौज में से पूर्व हर्षवर्धन कहाँ का शासक था? हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी कन्नौज बनाई थी, उससे पूर्व वो कुशीनगर का शासक था। ठीक, कन्नौज नरेश, और कन्नौज की राजधानी थी थानेश्वर। ठीक, उस समय पहले कुशीनगर का शासक था हर्षवर्धन, उसके बाद कन्नौज। हर्षवर्धन ने पाँच इंडीज को अपने नियंत्रण में लिया। कौन सा पाँच इंडीज था हर्षवर्धन के अंतर्गत? देखिए, पंजाब था, कन्नौज था, बिहार था, बंगाल था और उड़ीसा। इन पाँचों जगह पर हर्षवर्धन ने शासन किया, अपने साम्राज्य को मिलाया। संगम साहित्य के रूप में प्रसिद्ध है। तमिल साहित्य को हम किस नाम से जानते हैं? संगम साहित्य के नाम से भी जानते हैं। विरूपाक्ष मंदिर कहाँ है? विरूपाक्ष मंदिर ये हम्पी में है, विजयनगर की राजधानी हम्पी, यहाँ पर है विरूपाक्ष नगर, नगर मंदिर। सिंचाई के लिए 16 मील लंबी चोल झील का निर्माण इनमें किस चोल शासक ने करवाया था? ये करवाया था राजेंद्र प्रथम ने। चोल झील राजेंद्र प्रथम। चोल अभिलेखों के अनुसार जैन सभाओं को दान में दिए गए भूमि को क्या कहते थे? पच्छी पल्ली छादम, पल्ली छादम कहते थे, जो दान में दी जाती थी भूमि, चोल अभिलेखों के अनुसार। भारत पर मुस्लिम आक्रमण पहली बार भारत पर करने वाला पहला कौन था? मोहम्मद बिन कासिम ने 1722 ईसा पूर्व में पहला आक्रमणकारी था जिसने भारत पर आक्रमण किया। खजुराहो मंदिरों के प्रमुख स्मारक किस राज्य में हैं? खजुराहो के कहाँ है? यह है मध्य प्रदेश में। जयचंद्र के विश्वासघात के कारण पृथ्वीराज चौहान की पराजय हुई। जयचंद्र कहाँ मारा, मारा गया? इसमें इन तीनों में से कोई नहीं। पाल साम्राज्य भारत के किस हिस्से में था? पाल साम्राज्य भारत के पश्चिमी हिस्से में था। बारहवीं सदी के प्रारंभ में दिल्ली पर किसका शासन था? बारहवीं सदी से पहले भारत पर तोमर वंशों का शासन था, तोमर का।
गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी, ये क्रम है। गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश और सैयद वंश, फिर लोदी, ठीक, ये क्रम है। मोहम्मद गोरी किस वर्ष पृथ्वीराज तृतीय से पराजित हुआ था? तो ये हुआ था ग्यारह सौ बान इक्यानबे में, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन आपका। ग्यारह सौ बानबे में उसके बाद मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज को हरा दिया था। अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? कासगंज में हुआ था। कासगंज के थे अमीर खुसरो। रक्त एवं लौह की नीति किसने बनाई थी? बलबन ने बनाई थी। ए नंबर ऑप्शन। रक्त और लौह नीति इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अलाई दरवाजा किस विरासत स्थल में है? अलाई दरवाजा ये कुतुब मीनार में, सी नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है, दिल्ली में अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल की अवधि क्या थी? ये अलाउद्दीन खिलजी ने बारह सौ छियानबे से तेरह सौ सोलह तक शासन किया था। नेक्स्ट आपका भारत पर तैमूर ने किस वर्ष का आक्रमण किया था? तैमूर ने तेरह सौ अट्ठानबे में तैमूर ने आक्रमण किया था भारत पर, तेरह सौ अट्ठानबे में। किस शासक ने भारत में तुगलक वंश की नींव रखी थी? गयासुद्दीन तुगलक ने भारत में तुगलक वंश की नींव रखी थी। खिज्र खां से संबंधित बता चुके हैं, खिज्र खां ने सैयद वंश की स्थापना की थी, खिज्र खां ने। नेक्स्ट आपका विजयनगर साम्राज्य किस नदी के किनारे बसा हुआ था? अभी हम बताया था तुंगभद्रा, ये बता चुके हैं आपको। तुंगभद्रा नदी के किनारे विजयनगर साम्राज्य बसा हुआ था। तुलु राजवंश की स्थापना वीर नरसिंह, ये भी हमने आपको बताया है। चलिए विद्यार्थियों, PET 2023 के लिए हमने आपको महत्वपूर्ण प्रश्न दिए हैं। इसी तरह से हम आपको नोट्स भी हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें बताते रहेंगे। हिस्ट्री के प्रश्न थे ये, इंपॉर्टेंट लगे तो हमने छांट करके इसकी आपको फाइल बना के हमने आपको इसके आंसर बताए हैं। शेयर करिएगा वीडियो, आपके काम का होगा। और जो इसमें प्रश्न जो आपको ना आते हैं वो नोट कर लीजिएगा, ठीक। अच्छे प्रश्न हैं, आ सकते हैं परीक्षा में। इसी तरह हम हमारे चैनल से जुड़े रहिए ताकि हम आपको अच्छी अच्छी जानकारी देते रहें और आपके आपके साथ ज्ञान शेयर करते रहें और आपकी परीक्षा में हम सहायक हो सकें आपको गाइड करने में। फिर मिलेंगे, नमस्कार।